मेरे प्यारे देश्वासियों हमारे देश में मानसुन का लगातार विस्तार हो रहा है अनेक राज्यों में बारिस बढ़ रही है ये समय जल और जल सवरक्षन की दिशा में विशेश प्रयास करने का भी है हमारे देश में तो सद्यों से ये जिम्मेदारी समाजी ही मिलकर उठाता रहा है आपको याद होगा मन की बात में हमने एक बार स्टेप वेल्स इन बावडियों की विरासत पर चर्चा के थी बावडी उन बड़े कुओं को कहते हैं जिन तक सीडियों से उतर कर पहुंचते हैं राजस्तान के उधैपूर में ऐसी ही सेंकडो साल पुरानी एक बावडी है सुल्तान की बावडी इसे राव सुल्तान सी ने बनवाया था लेकिन उपेक्षा के कारण धीरे धीरे ये जगह दिरान होती गई और कुडे कचरे के धेर में तब्दिल हो गई है एक दिन कुछ युवा ऐसे ही घुमते हुए इस बावडी तक पहुँचे और इसकी स्थिती देखकर बहुत दुखी हुए इन युवाओं ने उस इक्षण सुल्तान की बावडी की तस्वीर और तकदीर बदलने का संकल्प लिया उन्होंने अपने इस मीशन को नाम दिया सुल्तान से सूर्तान आप सोच रहे होंगे कि सूर्तान क्या है दरसल अपने प्रयासों से इन युवाओं ने ना सिर्फ बावडी का काया कल्प किया बलकि इसे संगीत के सूर और तान से भी जोड़ दिया है सुल्तान की बावडी की सफाय के बाद उसे सजाने के बाद वहां सूर और संगीत का कारकम होता है इस बदलाव की इतनी चर्चा है कि विदेश सीवी कई लोग इसे देखने आने लगे हैं इस सफल प्रयास की सबसे खास बात यह है कि अभ्यान सुरू करने वाले युवां चार्टर्ड एकाउंटन्स है संयोग से अब से कुछ दिन बाद एक जुलाई को चार्टर्ड एकाउंटन्स डे है मैं देश के सभी सीएज को अग्रिम बधाई दिता हूँ हम अपने जलस्रोतों को संगीत और अन्य सामाजिक कारिकमों से जोड कर उनके प्रती इसी तरह जाग्रूत्ता का भाव पैदा कर सकते हैं जल संवरक्षन तो वास्तों में जीवन संवरक्षन है आपने देखा होगा आज कल कितने ही नदी महोसों होने लगे है आपके शहरों में भी इस तरह के जो भी जलस्रोत है वहां कुछ न कुछ आयोजन अवश्य करें